नमस्कार दोस्तों, Electrical Work-LearnEasy में आप सबका स्वागत है। अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा और Notification bell को हिट कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसका Notification आपको जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें।
दोस्तों आज हम मोटर का करंट निकालना सीखेंगे। जैसे 10 किलोवाट का मोटर है जो 3 phase line में चल रहा है, उसका करंट यानी एम्प वो कितना लेता है, यानी करंट वो कितना लेता है उसके बारे में आज हम सीखेंगे। तो मान लीजिए कि 10 किलोवाट का मोटर है तो उसका हमें करंट निकालना है। करंट को हम आई के तौर पे जानते हैं फॉर्मूले में, तो आई लिखा जाता है करंट को, ठीक है। तो I equals to K W का मतलब kilowatt into one thousand divided by root three into V voltage into cos theta मतलब पावर फैक्टर, ठीक है। तो इसका मतलब होता है पावर फैक्टर, ओके। तो देखिए ये Formula हो गया आई का यानी करंट का। तो देखिए किलोवाट 10 दिया हुआ है तो 10 लिख दिया मैंने, 1000 आ गया। और रूट थ्री को जब हम रूट हटा देते हैं तो 1.732 हो जाता है इंटू वोल्टेज। जो 3 फेज वोल्टेज होता है ये वाला 3 phase line में 415 वोल्ट आता है, ठीक है। और पावर फैक्टर 0.8 मान के चलते हैं, जो एक यूजुअल पावर फैक्टर है। तो जब हम 10 इंटू वन थाउजेंड करते हैं तो 10,000 सीधा आ जाता है। और 1.732 into four one five into zero point eight करते हैं तो 575.024 आ जाता है, ठीक है। और जब हम 10,000 को इस नंबर से 575.04 से डिवाइड करते हैं तो एम्पायर निकलता है 17.390 एम्स, ठीक है। तो 10 किलोवाट अगर हम 3 phase line में चला रहे हैं तो उसका करंट निकलता है 17.390 एम्स, ठीक है। होप ये आपको समझ में आ गया होगा। और ये था किलोवाट में, ठीक है। अगर किसी मोटर का पावर किलोवाट में दिया हुआ है तो उसका Formula ये होता है। अगर मोटर का पावर HP में दिया हुआ है यानी 1 HP, 2 HP, 3 HP ऐसे करके दिया होता है तो इसका Formula थोड़ा चेंज होता है। तो Formula यहाँ पे देखिए, जैसे आई, आई का मतलब करंट हो गया, हमें करंट निकालना है तो उसका Formula होता है HP। अगर मोटर का पावर HP में दिया होता है तो HP into seven four six, ठीक है। ये Formula है I equals to H P into seven four six divided by भाग करना है root three into voltage into power factor, ठीक है। ये पावर फैक्टर है, पी एफ कोस थीटा बोलते हैं इसको। तो देखिए 10 HP दिया हुआ है तो 10 आ गया HP की जगह में, 746 नीचे आ गया। और इसको डिवाइड करना है रूट थ्री को रूट हटा देंगे तो 1.732 आ जाता है into voltage, 3 phase voltage 415 आ गया, 415 into power factor 0.8, ठीक है।
Ten into seven four six, seven four six zero हो गया। जब इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं, जब ये नीचे वाले तीन को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो seven five seven point zero two four आ जाता है, ठीक है। जब हम सेवन फोर सिक्स जीरो को five seven five zero two four से भाग करते हैं यानी डिवाइड करते हैं तो एम्प निकल आता है, एम्पियर निकल आता है twelve point nine seven three, okay, amp निकल twelve point nine seven three ampere निकल आता है। यानी टेन एच पी के मोटर को यदि हम 3 phase line पे चला रहे हैं तो कितना एम्प्स लेता है, करंट लेता है वो बारह पॉइंट संतानवे तीन एम्पियर लेता है, twelve point nine seven three amps लेता है। होप आपको ये वीडियो भी समझ में आ गया होगा। तो दूसरे वीडियो में मैंने बताया कि किसी मोटर का एचपी कैसे कैलकुलेट किया जाता है और आगे वीडियो में मैं बताऊंगा कि किसी मोटर का एफिशिएंसी कैसे निकाला जाता है, ठीक है। आ, तो अगर आप मेरे वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और Notification bell को भी हिट कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको जाए और आप मेरा वीडियो देख सके। Thank you very much. आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे।